हाय गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। मैं हूं डीएस और आप देख रहे हैं study material by DS YouTube channel. तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Navy MR अक्टूबर 2020 के आपके होने वाले एग्जाम के बारे में। तो कैंडिडेट्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ एक मिनट मेरी बात सुन लें। इस वीडियो को देखने के बाद आपकी कई सारी प्रॉब्लम्स हैं वो दूर हो जाएंगी। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में आपके लिए एक बहुत बड़ी Update है जो कि नेवी की तरफ से आ रही है। अगर आप Navy MR का एग्जाम देने वाले हैं तो दोस्तों आपको ये वीडियो देखना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। तो इससे पहले कि मैं आपको Update बताऊँ, आपसे कहना चाहूँगा कि अगर पहली बार चैनल पर विजिट ऑन किया है तो यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लेना, ताकि हर एक छोटी बड़ी update navy double A S S R M R से हो या फिर air force X Y group से हो, आप लोगों तक सबसे पहले और फ्री में पहुंच सके। और दोस्तों, अगर मेहनत अच्छी लगती है, जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके दोस्तों के बीच शेयर जरूर कर देना। तो दोस्तों, मैं बात कर रहा हूँ Navy MR के एडमिट कार्ड की। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आपके एग्जाम जैसे ही एस एस आर और डबल ए के खत्म होते हैं उसके बाद आपके एम आर के एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। तो जैसा कि आप लोगों को एडमिट, एडमिट कार्ड से रिलेटेड ये आपके लिए मन में क्वेश्चन था कि हमारा जो सेंटर है वो कब पता चलेगा, तो आपके एडमिट कार्ड में लिखा था कि आपका जो एग्जाम सेंटर है वो आपको एग्जाम के बहत्तर घंटे पहले आप लोगों को पता चलेगा। तो आप लोगों के जो सेंटर हैं वो Update होना स्टार्ट हो चुके हैं। चलिए मैं आपको एक एडमिट कार्ड दिखाता हूं और आपको बताता हूं कि किस तरह से आप अपना एडमिट कार्ड जो है वो यहाँ पर चेक कर सकते हैं। तो देखिए, ये एक एडमिट कार्ड है भैया का, एम आर का एग्ज़ाम है और इनका कब है, तो छः फरवरी को इनके फर्स्ट शिफ्ट में इनका एग्ज़ाम है। देखिए यहाँ पर लिखा था कि इनका जो एग्जामिनेशन सेंटर है वो बहत्तर घंटे पहले Update होगा, यानी कि तीन तारीख को, ठीक है, मानकर चलिए तीन तारीख को इनका Update होना था, तो आज है तीन तारीख, जैसा कि आप सभी को पता है। तो इनका जो एग्ज़ाम सेंटर है वो इनका Update हो चुका है। अब हम आपको दिखाते हैं कि इनका एग्ज़ाम सेंटर कौन सा है। तो देखिए, आप यहाँ पर देखिए, इनका एग्जाम सेंटर आप लोगों को दिख रहा होगा। तो सिंपली अगर आप एमआर का एग्जाम देने वाले हैं, अगर आपका छः तारीख को एग्जाम है, तो जिन जिन का छः तारीख को एग्जाम है उन सभी के जो एडमिट कार्ड है उसमें जो एड्रेस है वो Update हो चुका है। तो सिंपली अगर आपने अभी तक चेक नहीं किया है, अपने एडमिट कार्ड को नहीं देखा है, तो जाइए और जाकर अपने जो एड्रेस है आपके एग्जाम सेंटर का उसका स्क्रीनशॉट लीजिए। और अगर अभी तक आप नहीं निकले हैं तो अपने, अगर ज़्यादा दूर आपका सेंटर गया है तो अपने घर से निकलने की पूरी तैयारी कर लीजिए। यानी, यानी कि अगर आपका छः का पेपर है तो आपके जो आपका जो एग्जाम सेंटर का एड्रेस है वो Update हो चुका है, तो आप सिंपली यहाँ से चेक कर सकते हैं। कैसे चेक करना है वो मैं आपको पहले ही प्रोसेस बता चुका हूँ, कई वीडियो चैनल पर प्लेलिस्ट में अपडेटेड है, यानी मैंने अपलोड कर रखे हैं, तो वहाँ से आप जाकर सिंपली चेक कर सकते हैं। फिर भी मैं आपको एक शॉर्ट में समझा देता हूँ। तो सिंपली आपको करना क्या है, जब आप JoinIndianNavy वहाँ पर सर्च करेंगे तो लिंक मिलेगी लॉगिन की। तो लॉगिन करने के लिए आप मेल आईडी और पासवर्ड वहाँ पर डालेंगे, ठीक है दोस्तों। उसके बाद लॉगिन होंगे तो आपके सामने आपका एमआर का सेशन खुलेगा आपके डैशबोर्ड में। तो क्लिक करेंगे व्यू, तो वहाँ पर ऑप्शन मिलेगा एडमिट कार्ड डाउनलोड का, तो क्लिक here करेंगे तो उसके बाद हो सकता है आपका जो फ़ोन है उसमें लिख कर आए कि your device not supported this file. तो सिंपली आपको फ़ोन को डेस्कटॉप साइड पर डाल देना है उसके बाद आपके सामने इंटरफेस खुलेगा, उसमें आपको application number, date of birth और इसके बाद आपको एक लैंग्वेज चूज करनी होगी और उसके बाद एक कैप्चा दिया होगा। चारों चीज़ें फिल करने के बाद एक बार फिर से आप लॉगिन होंगे तो आपके सामने इंटरफेस खुलेगा, जहां पर आपको दो ऑप्शन दिखाई देंगे, एक में लिखा होगा एडमिट कार्ड, एक में लिखा होगा ऑनलाइन एग्जामिनेशन सेंटर एड्रेस। तो आप सिंपली किसी पर भी क्लिक, क्लिक करने के बाद चेक कर सकते हैं। तो आपको मैं सजेशन दूंगा कि एड्रेस वाले लिंक पर क्लिक करना, तो सिंपली वहां से आप अपनी जो है एड्रेस देख पाएंगे और आपके सामने कुछ इस तरह से आपका एड्रेस आपको दिख जाएगा। तो दोस्तों अगर आपसे नहीं होता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है, तो मेरा व्हाट्सएप ग्रुप नंबर है nine seven nine four double three nine two six five. तो इस पर आप हमें अपना जो अभी क्वेश्चन है या फिर जो भी समस्या है हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। हम आपसे प्रॉमिस करते हैं कि चौबीस घंटे नहीं तो पाँच घंटे के अंदर अंदर आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन आप लोगों को दे दिया जाएगा। तो ये छोटी सी अपडेट थी, अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों को भी शेयर कर देना और अगर कोई भी कमी नजर आई हो वीडियो के अंदर तो यार क्षमा कर देना और कोशिश करना कि नज़रअंदाज करने की। हम नई वीडियो के साथ साथ खुद को अपडेट करते हैं और कोशिश करते हैं कि आपके लिए ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा और बढ़िया सा मटेरियल आप लोगों को प्रोवाइड करा सकें। तो दोस्तों हर एक वीडियो के रिव्यू आपको इस चैनल पर देखने को मिल सकते हैं। मैं अलग से प्लेलिस्ट बना दूंगा। अगर आप एग्जाम देते हैं तो दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है कि आप लोग मुझे मेरे साथ क्वेश्चन शेयर जरूर करना ताकि मैं उन्हें रिव्यू के लिए उनमें वीडियो में इंक्लूड कर सकूँ। तो चलिए मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और दोस्तों जाते टाइम वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।